नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज साठ वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अपना कार्य कर रहे हैं, कोई बहुत अच्छा नहीं चल रहा है, विगत कुछ वर्षों से इनको परेशानी चल रही है और इनको ऐसा लगता है कि इनकी हथेली अच्छी है ही नहीं, इनकी ज़िंदगी में तकलीफ ही रहा है। तो इसकी क्या वजह है, इस, इस बात में कितना सच है और इनके हथेली पर क्या चीज़ें अवस्थित हैं, उस पर हम पूर्णतः विचार करेंगे और इनके कंसेप्ट को भी क्लियर कर दिया जाएगा, क्योंकि जब आपको सच्चाई पता हो जाती है ना तो फिर आपको कोई विशेष समस्या नहीं होती। और ये साठ वर्ष इन्होंने बिता लिया है अपना, तो आप समझिए कि कितना ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा इनको ज़िंदगी का। और अगर इनको इनकी पूरी आप बीती बता दी जाए तो इससे आपको कितना बेनिफिट होगा, क्योंकि इनकी जो पास्ट की लाइफ है उसको बताने का सिर्फ एक और आखिरी रास्ता मेरे पास है इनके हथेली। तो इनके हथेली पर जो जो अवस्थाएँ हैं, अगर उसके हिसाब से इनकी पास्ट की ज़िंदगी को बता दिया जाए तो आपके लिए कितना ज़्यादा वो बेनिफिशियल रहेगा, ताकि आपको तो इससे ज़्यादा सच्चाई पूरी दुनिया में किसी भी बुक में नहीं मिलेगा, कहीं पर नहीं मिलेगा। तो ये वीडियो इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है ना कि आप सोच भी नहीं सकते, क्योंकि इनकी आयु साठ वर्षों की और आप बेहतरीन एक्सपीरियंस गेन करने वाले हैं। जो गलती इन्होंने की वो गलती आपसे ना हो, जो सोच में ये रहे वो गलती आपसे ना हो। इसी के लिए तो वीडियो मैं पोस्ट करता हूँ, लोगों को एक अवेयरनेस फैलाता हूँ और साथ ही साथ आपको भी, ये जिनकी हथेली है उनके लिए मैं ये शब्द का प्रयोग कर रहा हूँ, आपको भी एक ट्रांसपेरेंसी आज मिलेगी, आपको भी एक पारदर्शिता मैं दूंगा, जिसके एवज में आप अपनी ज़िंदगी को पूर्णतः समझ पाएंगे। तो आज पहले इनके शुरू करते क्वेश्चन से ही, फिर उसके बाद हम इनके पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ों को देखेंगे। तो इनके प्रश्न थे, ऐसा आखिर इनको लगता क्यों है कि इनको कुछ भी नहीं मिला आज तक। चलो इनके पास प्रॉपर्टी इनके पूर्वजों की थी, इनकी प्रॉपर्टी तो मिली, वो प्रॉपर्टी इनको मिली, इन्होंने पर्सनली कुछ नहीं बनाया, ठीक है, ये इनका कथन था। और दूसरा, इनको नाना प्रकार की समस्याओं से गुजरना पड़ा है और कहीं ना कहीं आज भी ये गुजर रहे हैं, ठीक है, ये भी मैं देख लेता हूं। देखिए अब हम विचार करते हैं इनके हथेली पर, आखिर इन्होंने इस शब्द का प्रयोग किया क्यों? कोई भी व्यक्ति, एक डॉक्टर और एक एस्ट्रोलॉजर, ये दो जगह झूठ तो नहीं बोलता। अब जो बोलते हैं वो तो फिर मैं क्या कर सकता हूं उनके लिए? उनकी मानसिकता इतनी खराब होती है, जो झूठ बोलते हैं हम लोगों के पास, वो तो बात ही कुछ और है, तो उसकी तो हम बात ही नहीं करेंगे। झूठ बोलना भी नहीं चाहिए डॉक्टर एस्ट्रोलॉजर के पास। देखिए, पहले तो मैं किसी से कुछ पूछता नहीं हूँ, और दूसरा मुझे इनकी हथेली बता रही है कि प्रारंभिक समय से ही इनकी भाग्य रेखा इनके हथेली पर नहीं थी, और जिस भी जातक के हथेली पर प्रारंभिक समय से भाग्य रेखा नहीं रहती है, सक्सेस को लेके क्वेश्चन मार्क तो लग गया। सक्सेस को लेके, उन्नति को लेके, भाग्योदय को लेके, धन धन अर्जन को लेके एक क्वेश्चन मार्क तो लग गया। और इस क्वेश्चन मार्क का अर्थ ये हुआ कि ऐसे जातक की जिंदगी पर परेशानी रही है। बहुत ही अच्छे फैमिली से हैं, बहुत ही बड़े फैमिली से हैं, डजेंट मैटर, लेकिन जब भाग्य रेखा नहीं रहता है तो इंसान को बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ता है। मान लिया जाए कि आपके अकाउंट में एक करोड़ है, लेकिन उस पैसे का भोग करने वाला कोई है ही नहीं, तो वो एक करोड़ का क्या बेनिफिट है? ये एक बहुत बड़ी बात मैं आपसे कह रहा हूं, ये एक बहुत बड़ी बात कर रहा हूं। तो यहां पर से यह विशेषकर समस्या ही है कि ऐसे लोगों की भाग्य रेखा नहीं है हथेली पर, किन भी जातकों की भाग्य रेखा हथेली पर नहीं होती है, तो इससे बड़ी समस्या की कोई बात हो भी नहीं सकती। तो आप बिल्कुल सही हैं अपने जगह पर कि आपकी बचपन से ही कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ परस्पर परेशानी बनी रही है। सक्सेस को लेके अवरोध आपकी ज़िंदगी पर आते रहे हैं, पहली बात तो यह। लेकिन मैंने इनको ये बात तो स्पष्ट कर दिया, लेकिन मैंने इनको ये भी कहा कि आपकी जो है ना छत्तीसवें से लेके आपने पचपन वर्ष के बीच में पैसे कमाए हैं, इस बीच में डेफिनेटली आपके ज़िंदगी पर पैसे आए हैं, क्योंकि एक मिस्टीरियस आपकी लेटर एक्स था, ये कह लो लेटर एक्स था या क्रॉस का सिंबल कह सकते हो आप। तो इसका अर्थ क्या है? देखो, मैं अपने वीडियोस में समझाने का प्रयास करता हूं विस्तार पूर्वक, इसको दिमाग खोल के समझने का प्रयास करिए कि मैं हमेशा बताता हूं कि ये जो क्रॉस है ना, ये तभी आपको फल देता है बहुत ही अच्छा मल्टी मिलियनियर बिलियनियर, जब आपकी शुरुआती दौर से भाग्य रेखा अच्छी आ रही हो। अब इसको थोड़ा समझिएगा, शुरुआती दौर से आपकी कमाई हो रही है लाख रुपए पर मंथ, और धीरे धीरे बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के छत्तीसवें वर्ष तक ये पहुंच गई आपकी कमाई दो लाख रुपए मंथ तक। लेकिन छत्तीसवें के बाद यहाँ पर दो ट्रायंगल यहाँ पर बनने थे और एक भाग्य रेखा के साथ बहुत एक्यूरेट के ट्रायंगल बनने थे, तो यहाँ पर विशेषकर प्रॉपर्टी, इन्वेस्टमेंट और साथ ही साथ ज़िंदगी पर तरक्की को यह दर्शाता है। तो जब भी आप 36 से यहाँ पर पहुँचे ना 36 में, तो आपकी मंथ की सैलरी दो लाख रुपए हो गई थी, सपोज इससे ज़्यादा भी लोगों की हो जाती है भाग्य रेखा के एवज में। लेकिन जब आप छत्तीसवें साल में पहुँचे ना, तो वो सैलरी बढ़ के दस लाख हो गई, दस लाख हो गई, अचानक से आपके ज़िंदगी पर ग्रोथ मिला। और इस ग्रोथ के एवज में आपने उस समय जो इसके प्रेडिक्शन होते हैं प्रॉपर्टी बनाने के लिए, उस दस लाख रुपए के दम पर आपने तीन से चार प्रॉपर्टी बना लिया, मान लो पांच प्रॉपर्टी बना लिया।
तो पाँच प्रॉपर्टी का जो आपके बढ़ोतरी आपके ज़िंदगी पर होगी, रेंट वेंट से या उसके बेनिफिट से, तो उसके कंपेयर उसके एवज में आपकी ज़िंदगी पूरी पूरी अच्छी बीत जाएगी। तो यहाँ पर सीधा ही अर्थ है कि अगर आपका भाग्य रेखा शुरुआती दौर से अच्छा होता है तो ये जो लेटर एक्स है ना, ये आपके लिए इतना ज़्यादा लाभकारी हो जाता है कि आप सोच भी नहीं सकते। कहते हैं ना, एक तो तुम बहुत तेज हो, अगर तुम पढ़ना शुरू कर दो तो तुम क्या नहीं कर लोगे। तो बस सीधी सी बात है कि भाग्य रेखा शुरुआती दौर से रहेगी तो ये समय आपको हाइक देता है। अब इनके साथ क्या हुआ ना कि इनकी स्टार्टिंग की अर्निंग बहुत अच्छी नहीं होगी, क्योंकि भाग्य रेखा बहुत अच्छी नहीं थी, तो बहुत अच्छी नहीं होगी, जिसके एवज में 36 के बाद इनको अर्निंग हुआ होगा, लेकिन इतनी ज़्यादा बृहस्पति को लेके समस्याएँ रही होंगी ज़िंदगी पर, इतने ज़्यादा ऑब्स्टेकल रहे होंगे, इतने ज़्यादा छेद रहे होंगे जिनको भरने में इनका सारा ही पैसा इन्वेस्ट चला गया, पैसा आता रहा और पैसा जाता रहा, इनका कोई भी सेविंग्स नहीं हुआ, सेविंग के नाम से जीरो बटा शून्य, और साथ ही साथ आपको एक फ्रस्ट्रेशन भी रहा कि मैं कुछ कर नहीं पाया। लेकिन अगर आप वाजिबन अपनी ज़िंदगी को देखेंगे ना तो आपकी ज़िंदगी छत्तीस के बाद पैसे आए हैं, लेकिन कुछ और भी नेगेटिविटी थी ना बृहस्पति के कंपैरिजन, बृहस्पति के रिलेटेड और भी और भी कुछ चीज़ों के रिलेटेड थे, जैसे भाग्य रेखा शुरुआती दौर से नहीं थी, तो उसका खामियाजा आपको भुगतना था, इसलिए इस पार्टिकुलरली एजेस में आपके सेव नहीं हो पाए। पैसे की फ्लो बनी रही, पैसे आते रहे, पैसे जाते रहे, कहाँ चले गए पता भी नहीं चला, और सेविंग के नाम पर कुछ भी नहीं रहा। तो शायद आपके ये डाउट्स अब क्लियर हुए होंगे कि आपकी ज़िंदगी कैसी रही है और आगे कैसी रहेगी, उसके लिए थोड़ा सा आपको क्यूरियोसिटी बना के रखना होगा। मैं उसको विस्तार पूर्वक समझाने का प्रयास करूंगा। तो अभी इनकी पॉजिटिव चीज़ों को हम देखेंगे, फिर इनके नेगेटिविटी पर विचार करेंगे, तीसरे इनके प्रश्नों पर चलेंगे, चौथे इनके तरीका का विश्लेषण करेंगे। अगर हम पॉजिटिव चीज़ की बात कर लें तो पॉजिटिविटी में इनकी ना सूर्य रेखा एक से ज़्यादा है। अभी मैं थोड़ा सा और इसको क्लियर करना चाहूँगा। ये देखिए, इनकी सूर्य रेखा एक से ज़्यादा है, लेकिन ये सूर्य रेखा ना बहुत अच्छी नहीं है। अब जिस भी जातक के हथेली पर एक से ज़्यादा सूर्य रेखा होती है, उसके लिए मेरा कथन ये होता है कि आप कम मेहनत करोगे तो पैसे कमाओगे। अब इसका रीज़न पता है क्या है? इसका रीज़न ये है, सूर्य रेखा आपके मान सम्मान यश प्रतिष्ठा को दर्शाता है, तो ये इसमें बढ़ोतरी करता है। लेकिन आपका सूर्य रेखा ही एकदम से अच्छा नहीं रहे, एकदम से पावरफुल नहीं रहे, तो ये आपके लिए क्या कर लेगा? तो इसको हम विस्तार पूर्वक समझाने का प्रयास कर रहे हैं। सिर्फ दो रेखा देख के ये मत समझ लीजिए कि आपकी ज़िंदगी बड़ी अच्छी रहेगी आप, क्योंकि आपकी दो सूर्य रेखा है। नहीं, सूर्य रेखा दो कब अच्छा होता है ये समझो, जब आपकी एक बड़ी सी सूर्य रेखा यहाँ हो, एक उसी के समतुल्य एक बड़ी सी सूर्य रेखा और हो जाए, तो यहाँ पर से हम इसको लेके बहुत ज़्यादा ही अच्छी टिप्पणी कर सकते हैं। लेकिन जब छोटे-छोटे अमाउंट में होती है ना, तो नो डाउट ये फल तो दे ही रही है, नो डाउट जातक को पैसे तो कम मेहनत में ये दे ही रहा है, लेकिन पैसे ही इतना कम है ना कि आपको इसका महत्व पता नहीं चलेगा। क्योंकि सूर्य रेखा छोटी थी, थोड़ी कम कम विजिबल थी, धूमिल थी, हल्की हल्की सी लग रही है, जहां पर से ये बहुत ही अच्छे फल नहीं दे पाते। लेकिन लेकिन डूबते हुए को तिनके का सहारा, तो ये एक अच्छी पॉजिटिविटी है। आपकी एक से ज़्यादा सूर्य रेखा आपके गुणी होने का ये पहचान करा रही है कि ऐसे व्यक्ति बहुत गुणी हैं, बहुत समझदार हैं, बहुत टैलेंटेड हैं। और हम आज आप ज़िंदगी पर सर्वाइवल ले रहे हैं या फिर सर्वाइव कर रहे हैं आज साठ वर्ष की आयु तक, तो कहीं ना कहीं अपने गुण और अपने विचार और अपने ताकत के दम पर, जो कि सूर्य रेखा आपको प्रदान कर रही है। लेकिन मुझे बहुत ज़रूरी है कि मैं एक ट्रांसपेरेंसी आपको दूं, तो उस ट्रांसपेरेंसी के लिए मैं ये बात कह रहा हूं, क्योंकि अब कोई मतलब नहीं बनता आपको किसी भी प्रकार से मैनिपुलेट करने का, क्योंकि मेन मेन रीज़न इसका ये है कि अब क्या ज़रूरत है, अब क्या ज़रूरत है, अब आपकी साठ वर्ष की आयु है, अब कोई महत्व इसका बनता है नहीं, और मैं किसी को करता भी नहीं हूँ क्योंकि वो मेरे से डाइजेस्ट नहीं होता। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, ये पहले पॉजिटिविटी थी। अभी हम दूसरी की बात कर लें तो भाग्य रेखा है तो छत्तीसवें के बाद सक्रिय रही है, लेकिन ये सक्रिय आपकी हुई है तीसवें साल के बाद, ये तो नहीं ही मानूंगा मैं। दूसरी पॉजिटिविटी है तीसवें साल के बाद सक्रिय हुए पैसे आए हैं, कुछ एक मिस्टीरियस क्रॉस जैसा बना था, दो ट्रायंगल ही मान लो इसको। अब हम तीसरी पॉजिटिविटी आपको दिखाते हैं। तीसरी पॉजिटिविटी में पॉजिटिविटी में जीवन रेखा अच्छी थी, ईश्वर ने एक आपको ऐसे ही तकलीफ दे दिया, भाग्य रेखा को नहीं देखे, लेकिन दूसरा तकलीफ ये नहीं दिया कि आपकी राहु रेखा थी, आपकी जीवन रेखा पर बहुत ज़्यादा राहु रेखा नहीं थी, जहां पर से ऑब्स्टेकल तो आते लेकिन ये रिलीफ भी मिल जाता है ऐसे लोगों को। इसके उपरांत एक अच्छी आपकी मस्तिष्क रेखा थी, जहां पर से दिमाग के तेज होते, एक अच्छी हृदय रेखा थी, स्ट्रांग हृदय क्या होते हैं, ये तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि कष्ट आपको मिला है, कष्ट आपको ज़िंदगी पर आपने देखा है, लेकिन इतने ही ताकतवर मानसिकता के हैं आप कि आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कष्ट है तो अपने जगह पर है, मैं जो अपना काम करना है अपने जगह पर करना है, ये आपकी मानसिकता है। तो ये स्ट्रांग मानसिकता है। और आज तक आप ज़्यादा पैसे क्यों नहीं कमा पाए, इसका वजह ये, अब आपके प्रश्नों को ही मैं बता रहा हूँ कि आपकी बुद्ध रेखा भी बहुत सक्रिय नहीं थी और एक बहुत क्लियर मनी ट्रायंगल नहीं बना था, जहां पर से बहुत ज़्यादा पैसे क्योर करने में समस्याएं होती ही होती हैं। इवन पैसे जमा ही नहीं हो पाते, इवन पैसे जमा ही नहीं हो पाते। ये बड़ा ही स्पष्ट मुझे दिख रहा है। अभी हम कुछ नेगेटिविटी को हम दिखाएंगे आपको। तो ये इनका तीसरा पिक है। नेगेटिविटी की अगर हम बात करें तो बृहस्पति गड़बड़ है, पारिवारिक समस्याएं रही हैं, रहेंगी, रहे रही ही है लाइफ में, लेकिन कुछ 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 समय ऐसा भी था जिस समय बड़ी अच्छी ज़िंदगी भी आपने बिताई है, लेकिन कुछ कुछ पारिवारिक समस्याएं भी रही हैं।
बुध रेखा प्रॉपर क्लियर नहीं है तो लाख बड़ा इन्वेस्टमेंट के बाद भी बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं होती है। क्योंकि बुध रेखा बहुत क्लियर नहीं है तो ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा पैसे नहीं कमा पाते, बस काम चलने लायक कमाते हैं। प्रॉपर्टी, अब एक प्रश्न और था, मैंने इनको बोला था कि आपकी प्रॉपर्टी तो मुझे दिख रही है, ये तो प्रॉपर्टी को दर्शा रही थी। अब देखो आपकी इंसिस्टर की प्रॉपर्टी हो, आपके पूर्वजों की प्रॉपर्टी हो, या आपने खुद बनाया हो, उसको हम ज़मीन ही कहते हैं। अगर आपके अंडर वो है तो वो प्रॉपर्टी ही है, वो कुछ और नहीं कही जाएगी, उसको हम प्रॉपर्टी ही कहेंगे। बस आपके हाथ पर योग रहना चाहिए तभी आपको प्रॉपर्टी मिला, नहीं तो वो कब कब वो बिक बिक जाता। तो आपके पास है, आपने मेहनत किया अथवा नहीं किया उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपने बनाया हो अथवा नहीं बना उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बोला किसका प्रॉपर्टी जाएगा ये ज़्यादा मायने रखता है। तो ये आपकी प्रॉपर्टी होने के योग को दर्शा रही थी, तो वो तो डेफिनेटली आपकी हुई होगी, बस कंसेप्ट को क्लियर रखो। तो ये कुछ इनकी नेगेटिविटी थी। अब प्रश्न थे कि आगे की ज़िंदगी रहेगी कैसे। चलो इतना उम्र तो मैंने बिता लिया, अब आगे की ज़िंदगी क्या ऐसे ही तकलीफ में जाएगी? अब देखो तकलीफ तो अपने मन का होता है। अब आप इसको तकलीफ समझ रहे हैं तो ये आपको तकलीफ लग रहा है। अगर आप इसको ज़िंदगी समझेंगे, अगर आप इसको अपना नसीब समझेंगे, डेस्टिनी समझेंगे, तो शायद आपको ये तकलीफ नहीं लगेगा। तो अभी चलिए हम देखते हैं। प्रारंभिक समय से बृहस्पति गड़बड़ थी। देखो परिवार से तो अच्छे ही होते हैं, लेकिन कुछ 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 परस्पर समस्याएं बनी रहती है। एक प्रगति के योग थे, इंडिपेंडेंट उस समय आप हो गए होंगे सत्रह वर्ष की आयु में, और अट्ठारह वर्ष से पूरा इंडिपेंडेंसी मुझे दिखा। एक आपकी बाईसवें साल में मुझे कोई दिक्कत दिखी, ट्वेंटी टू ईयर्स में। ट्वेंटी टू के बाद फिर जीवन एकदम स्मूथ चली, थोड़ी सी चल ही रही थी, और यहाँ पर से एक तरक्की थी आपकी बत्तीसवें साल में। बत्तीस के बाद फिर थोड़ी ज़िंदगी ठीक चली। एक दिक्कत आपके पैंतीस में थी, फिर ज़िंदगी ठीक चली। एक आपके बयालीस में थी, चौवालीस में बड़ी तरक्की थी। चौवालीस के बाद तो जीवन रेखा आपकी काफ़ी अच्छी है, और यहाँ पर से एक चौवन वर्ष में तरक्की, एक आपकी तकरीबन साठवें वर्ष में एक तरक्की का योग है, ये कंफर्म मुझे दिख रहा है। और ये बासठ में है, ये एक पैंसठ वर्ष में भी एक लाइन बन रही है। उसके बाद आपके केतु पर्वत पर फिर आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा, आयु दीर्घायु है, जीवन रेखा बड़ी स्पष्ट है। ऐसे जीवन रेखा वाले व्यक्ति को विशेषकर स्वास्थ्य की परेशानी तो नहीं होती। अगर आप स्वास्थ्य की परेशानी से ग्रसित हैं, हालांकि ऐसा तो कोई बात हमारी नहीं हुई है, मैं एक बात कह रहा हूँ, अगर ऐसे व्यक्ति स्वास्थ्य की परेशानी से ग्रसित होते हैं तो फिर लापरवाही सीधी आपकी ही होती है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। तो ये आपके जीवन रेखा का विश्लेषण था। मैं आज भी कोई दिक्कत नहीं देख रहा हूँ और कोई ज़्यादा ग्रोथ भी नहीं देख रहा हूँ, और कल भी मुझे कोई दिक्कत नहीं दिखेगा, दिख रहा है। तो जब तक ज़िंदगी रहेगी ठीक ही रहती है। तो ये इनके प्रश्न थे। अभी इनके प्रश्न पूरे हो चुके हैं। अभी इनके हथेली का हम पूर्णतः विश्लेषण करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। ये रहा इनका स्क्वायर स्पाम। मध्य मैच के बाद सफलता को पाते हैं, नो डाउट। सारे ही प्लांट्स में लगभग लगभग स्ट्रेंथ है, तो ये राजयोग कारक हथेली को दर्शा रही है। पैंसठ परसेंट जिंदगी ठीक ही बीत जाती है, घीस तीर के बीते ही जाती है। आज साठ वर्षों तक आपकी जिंदगी रही, बीत ही गई, अब क्या चाहिए आपको। फिर देखो गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है, ज़बरदस्त थंब है, ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है आपकी और स्ट्रांग तर्क शक्ति है।
और आगे भी आपके डिजायर्स के बड़े अच्छे ही होंगे, व्यक्ति काफ़ी महत्वाकांक्षी होते हैं। यवानुमा आकृति जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। एक ज़बरदस्त थंब है, ज़बरदस्त शिक्षा और व्यक्ति तर्क शक्ति का यह परिचय करा रहा है, ज़बरदस्त व्यक्तित्व का यह परिचय करा रहा है। इनके झुकने वाली पर्सनैलिटी नहीं होती, मिलनसार स्वभाव के व्यक्ति हैं आप, इस चीज़ का ये परिचय करा रहा है। बाकी समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे, जातक बहुत समझदार, फिंगर पर कई लाइन से इंसान बड़े अच्छे हैं, किसी के लिए कोई गलत भावना आज तक रखी नहीं है आपने, और कोई मतलब भी नहीं बनता किसी के लिए गलत भावना सोचना ही क्यों, ये कोई तो फ़र्क ही नहीं पड़ता। बाकी ये बस देखो यहाँ पर से कुछ आपके लाइन्स है, तो इंट्रोवर्ट तो है, सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं है। बृहस्पति फिंगर छोटी है, सन की बड़ी है तो काफ़ी हिम्मती है, ये टिंड कर ये धार्मिक आस्था अच्छी है, सन सैटर्न के अटैचमेंट है, तो व्यक्ति नियमित रूप से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं, किसी भी प्रकार से ज़िंदगी को सही कर लेते हैं ये लोग। बाकी आपकी बुद्ध फिंगर लंबी है, फर्स्ट फ्रेंच के ऊपर है, कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल इस चीज़ का ये परिचय करा रही है। बाकी फिंगर लंबे करें, अच्छी क्रिएटिविटी का ये परिचय कराती है। जातक बहुत मेहनती होते हैं, बहुत लगनशीलता से किसी भी कार्य को करते हैं और बहुत ही मेहनत से किसी भी कार्य को करके संपन्नता को पाते हैं, संपन्नता। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। अभी आपके प्लैनेट्स पर हम चलेंगे तो बृहस्पति, बृहस्पति है तो गड़बड़, ये डेफिनेटली पारिवारिक समस्याएं, पारिवारिक मतभेद भी, पारिवारिक मतभेद और भी नाना प्रकार की परेशानी, कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में समस्याएं, क्लोज मित्र धोखा देके चलाएंगे वो वाली प्रॉब्लम, ये सब प्रकार की समस्याएं तो ये नो डाउट दर्शाती हैं, तो मैं स्पष्ट ही देख रहा हूँ। बाद बाकी कुछ प्रगति के योग तो थे, कुछ कुछ तरक्की परस्पर रही है और ये भी देखो कुछ कुछ रही है। बाकी बृहस्पति आपकी ठीक ही हुई है चालीस के बाद, हालांकि इस बृहस्पति का उपाय तो आपको पहले कर लेना था, ये इतनी बड़ी समस्याएं भी नहीं होती। बृहस्पति पूरी पूरी डैमेज है, पूरी पूरी चौपट है। कुछ सुधार हुआ चालीस के बाद, लेकिन वो सुधार हम मानेंगे नहीं। चालीस के बाद की ज़िंदगी का क्या अस्तित्व है। फिर देखो एक ज़बरदस्त आपकी माइंड रेखा, दिमाग के बड़े तेज है, इतना झेला अपने अपने दिमाग के ही बल पर झेला, तो झेलना बड़ी मुश्किल हो जाती। कुछ ट्रायंगल्स है जो आपकी नेगेटिविटी को दूर कर रही हैं और एक हृदय रेखा बड़ी अच्छी मुझे दिख रही है। स्ट्रांग मानसिकता के व्यक्ति हैं आप, ऐसे लोग की घबराने वाली पर्सनैलिटी नहीं होती। यहाँ से भी कुछ ट्रायंगल्स हैं जो इसके नेगेटिविटी को भी दूर करे। थोड़े इमोशंस तो है, इमोशंस में थोड़ी गलतियाँ तो हुई हैं। बाकी अगर हृदय रेखा और मस्तिष्क रेखा को देखा जाए तो दोनों में बैलेंस बहुत अच्छा है। इंसान दिल दिमाग के बड़े तंदुरुस्त हैं, इन चीज़ों का ये परिचय तो करा रही है, ज़बरदस्त करा रही है। तो माइंड रेखा हार्ट लाइन अच्छी है, इस पर कुछ इंडिकेशंस भी बड़े अच्छे बने हैं, जिसका अर्थ होता है कि ऐसे जातक के ज़िंदगी पर प्रॉपर्टी खुद से बनाओ अथवा आपको मिल जाए। मिल जाए तो मैं वही बेटर समझता हूँ, बनाने में तो मेहनत लगता है। तो बात सीधी सी है कि मिल जाए या आप बनाओ, आपके भाग्य में है तो आपको मिलेगा। तो बस इतना ही बात समझो, इसके अलावा कुछ समझो ही मत आप। तो बढ़िया अच्छा मस्तिष्क रेखा हृदय रेखा बड़ी संतुलित अवस्था में है, बहुत बढ़िया। फिर देखें यहाँ पर से दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती है, इस चीज़ का ये परिचय करा रही है।
और स्ट्रांग आपकी स्ट्रांग आपकी ये देखो फेट लाइन, ये फेट लाइन दर्शाती है कि ऐसे जातक की ज़िंदगी ठीक रहती है, लेकिन पचपन में के बाद थोड़ी प्रभावित तो भाग्य रेखा रही है। पचपन में साढ़े की आयु के बाद भाग्य रेखा में थोड़ी प्रभावित अवस्था तो मुझे दिखी है, जिसका अर्थ है कि बहुत ज़्यादा भाग्य का साथ ना मिलना, इन चीज़ों का ये परिचय कराती है। बाकी भाग्य रेखा बड़ी अच्छी है, साठ के बाद तो ठीक ठाक मुझे दिख रही है, ज़िंदगी फिर भी ठीक रहती है। बाकी लाइन ऑफ एजुकेशन एक से ज़्यादा इंसान बहुत समझदार मानसिकता के हैं, एक से ज़्यादा सूर्य रेखा है, इंसान की काफ़ी अच्छी एक्यूरेसी है किसी भी चीज़ को करने की, वो तो मुझे बड़ा अच्छा दिख रहा है। कोई डिस्ट्रैक्शंस तो थे नॉर्मल, बाकी प्रॉपर्टी के योग भी डेवलप कर रहे हैं, वो तो मिलना ही है, दो ट्रायंगल सही तो प्रॉपर्टी देती ही है। बाद बाकी देखो तो सन के अच्छा बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले स्ट्रांग लाइन्स है, ये दर्शाती है कैसे इंसान बहुत तेज होते हैं। देखो पैसे भले ही आपके पास ना बचे हों, लेकिन आपका कोई भी कार्य रुका नहीं है। तो दोनों सन मरकरी बड़ी अच्छी आपके तले पर अवस्थित है। फिर देखो दोनों मंगल बहुत पराक्रमी, डरते तो नहीं है, घबराते भी नहीं है, और घबराने से ज़िंदगी पर कुछ मिलता भी नहीं है। तो इन लोगों में ना डर होता है ना घबराहट होता है, ये लोग बस अपनी ज़िंदगी को चीर के फाड़ के जीना चाहते हैं अच्छे तरीके से। बहुत ज़बरदस्त पराक्रमी है आप, बहुत कुछ करने की मानसिकता है। बाकी ज़बरदस्त आपकी चंद्रमा और चंद्र पे कुछ लाइन्स कुछ विशेषकर यात्रा को योग को दर्शा रही है। तो ये तो चंद्रमा को लेकर था, पैसे की फ्लो बनी रहेगी, लोगों के प्रति एक अच्छी भावना है, लोग आपके विषय में अच्छा सोचते हैं, आप भी लोगों के विषय में अच्छा सोचते हैं। तो चंद्रमा का बात था, बाकी अभी मैं कुछ और भी चीज़ों को दिखाऊंगा। शुक्र पर एक केतु पर्वत पर फिश है, आकस्मिक धन लाभ को ये दर्शा रहा है, बड़ा स्पष्ट मुझे दिखा। और ये बुद्ध रेखा बड़ी अच्छी तो है नहीं, ये एक बुद्ध रेखा है, थोड़ा एक होप है आपके बासठ वर्ष की आयु में, बाकी आगे भी आपकी बुद्ध रेखा बन रही है, लेकिन ये अब साठ के बाद तो बनेगी नहीं। बाकी भाग्य रेखा शुरुआती दौर से बिल्कुल भी साथ नहीं थी, कुछ कुछ हल्की फुल्की थी, इसको मानेंगे नहीं। तीस वर्षों के बाद ठीक थी, छत्तीस वर्ष के बाद बड़ी अच्छी थी। तो वही मैंने जो समझाया कि कुछ पैसे आए होंगे, आगे भी साठ वर्षों के बाद की भाग्य रेखा ठीक दिख रही है मुझे। तो कहीं ना कहीं सुविधाओं सुविधाओं को दर्शा रही है। बाकी आपकी देखो तो सूर्य रेखा अच्छी है, काफ़ी एक्यूरेट है। पैसे तो कमा ही लोगे, पैसे तो डेफिनेटली कमा लोगे, क्योंकि यहाँ पर से ना ये भाग्य रेखा बड़ी सक्रिय नहीं दिखी, पचपन वर्ष के बाद एकदम मिट गई, और ये तकरीबन अंठावनवें वर्ष के बाद सक्रिय है, फिफ्टी एट के बाद। ये समझ लिया आपने। बाकी थोड़ा गुस्सैल प्रवृत्ति के तो हो, गुस्सा आएगा, बाकी ये सब भी भाग्य रेखा का ही ब्रांच है, क्योंकि बहुत अच्छा नहीं मैं मानूंगा, नॉर्मल है। बाकी देखे तो शुक्र बड़ा अच्छा है, शादी के बाद भाग्योदय, लेकिन फिर भी कुछ स्ट्रेस के योग तो थे, स्ट्रेस ज़िंदगी पर रहे हैं, और शुक्र गड़बड़ है तो वैवाहिक जीवन में बहुत समस्याएं हैं। और उसके बाद देखो स्ट्रांग आपके लग्जरी सुख के लाइन्स है, समस्याएं किसी भी प्रकार की हो सकती है, समस्या मतलब समस्या। शुक्र बढ़िया है फिर भी लग्जरी का सुख तो मिलेगा, ज़िंदगी ठीक ठाक बीत जाएगी, बीत ही गई है, आगे भी ज़िंदगी बीत ही जाएगी। फिर देखिए आपके तले पर मंगल, बड़ा ज़बरदस्त मंगल है, पराक्रमी तो है। आज आपका मंगल बढ़िया नहीं रहता तो आप एकदम फ्रस्ट्रेट हो जाते, एकदम फ्रस्ट्रेशन में चले जाते हैं, क्योंकि मंगल अच्छा है तो ये आपको एनर्जी देते रहता है। कुछ टेंशन के लाइन फिर भी सोचते तो ज़्यादा सोचा मत करो। बाकी मंगल रेखा ठीक है, जीवन रेखा अच्छी है, आयु दीर्घायु है। अब आपने खराब समय को काटे ही लिया, बस थोड़ा वेट कर लीजिए, ज़िंदगी बदलेगी। अब अभी तक स्वस्थ, अब क्या चाहिए आपको, अब आपको और क्या चाहिए? तो बस पैसे भी जरूरी होते हैं ना, तो वो भी ज़िंदगी पर आएंगे, बस पेशेंस रखो। तो ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे साथ का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।